तो दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Bharti Tech Channel पर। आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं कि उत्तर प्रदेश tet का Admit Card कब जारी किया जाएगा और 17 तारीख को Admit Card जारी होने वाला था तो क्यों जारी नहीं किया गया है, इन सब बातों पर चर्चा करेंगे। और साथ में आपको यह भी बताया जाएगा कि ऐसे कौन से अभ्यर्थी यानी कि 2019 बैच वाले अभ्यर्थी जो हैं इनको एक्स्ट्रा क्या काम करना पड़ेगा, यानी कि जो अपीयरिंग में हैं उनको क्या काम करना होगा tet एग्ज़ाम देने के लिए। तो Admit Card तो उनका डाउनलोड हो जाएगा। और फ्रेंड्स बात करें Admit Card के लिए तो आज की डेट यानी कि 19 नवंबर को Admit Card दोपहर 12 बजे के बाद जारी कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने का वेबसाइट भी मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो यहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम बात करेंगे कि Admit Card जो है उस संबंध में आपको कौन-कौन सी ऐसी बातें ध्यान रखनी है ताकि आपको एग्ज़ामिनेशन के पहले या फिर एग्ज़ामिनेशन के दौरान कोई भी समस्या ना हो। तो फ्रेंड्स अगर आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सबसे पहले आप चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखिए ताकि UP TET से रिलेटेड और भी महत्वपूर्ण जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। और फ्रेंड्स अगर आप इस नोटिफिकेशन के बारे में नहीं जानते हैं, जैसे कि Admit Card से रिलेटेड क्या-क्या बातें ज़रूरी हैं, तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी इस जानकारी के बारे में पता चल सके। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो आयोग ने Admit Card जारी करने की डेट में परिवर्तन किया है उसमें क्या अब नया परिवर्तन हुआ है और कैसे क्या है, सारी बातें हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो एग्ज़ाम है वो आपका रविवार यानी कि 28 नवंबर को होगा। और वहीं Admit Card download करने की बात करें तो आज की डेट में डाउनलोड किया जा सकता है, यानी कि 19/11/2021 को 12 बजे के बाद। और इसमें बहुत सारी और भी सूचनाएं शामिल की गई हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि परीक्षक योग्यता का मूल प्रमाण पत्र अथवा किसी भी सेमेस्टर के निर्गत अंक प्रमाण पत्र की मूल प्रति लेकर जाएंगे। और साथ में दूसरी सूचना की बात करें तो संबंधित प्रशिक्षण संस्थान के प्राचार्य सक्षम अधिकारी द्वारा इंटरनेट की जो प्राप्त फोटोकॉपी है उसे भी प्रमाणित करवाना होगा। और साथ में हम बात करें जिस अभ्यर्थी के पास वैध प्रवेश पत्र, फोटो प्रमाण पत्र की मूल प्रति या फिर उल्लिखित प्रमाण पत्र नहीं है, ठीक है, तो उसे किसी भी स्थिति में परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो ये बातें आप ध्यान रखेंगे। हालांकि इस पर हम डिटेल में बात करने वाले हैं, तो नोटिफिकेशन बेसिकली दिखाना मेरा टारगेट था। और Admit Card download करने का वेबसाइट आपको यहाँ पर भी दिख रहा होगा और इसका लिंक आपको वेबसाइट पर भी मिल जाएगा, तो वहाँ पर डायरेक्टली आप क्लिक करके सीधा वेबसाइट पर पहुँच सकते हैं और वहाँ से आप Admit Card download कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं आगे कुछ और महत्वपूर्ण बातों की, जैसे कि Admit Card से रिलेटेड क्या-क्या बातें आपको ध्यान रखनी है।
तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि अपेयरिंग वालों को, यानी कि 2019 बैच के जो भी अभ्यर्थी हैं उनको क्या काम करना होगा, या फिर 2018 बैच के जो भी अभ्यर्थी हैं उनको क्या काम करना होगा। तो कुल मिला के हम बात करते हैं कि जो भी अभ्यर्थी अपेयरिंग में, ठीक है, जो सेकंड सेमेस्टर हो सकता है या फिर थर्ड सेमेस्टर हो सकता है। तो नोटिफिकेशन में अभी आपने देखा कि उनको जो नेट वाली मार्कशीट है वो लेकर जाना होगा और diet से उनको प्रमाणित करवाना होगा। ये आपको क्लियर स्पष्ट रख लेना है कि diet से उनको मार्कशीट को पूरी तरीके से ध्यान रखना है कि प्रमाणित करवाना है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि जो मैंने पेपर दिया था तो मैंने अपेयरिंग में एग्ज़ाम दिया था और इससे diet पर जाकर प्रमाणित करवाया था। हालांकि दूरी काफ़ी ज़्यादा होने के कारण आ, मैंने सोचा कि मैं रिस्क नहीं लूँगा और diet पर जाके इसको प्रमाणित ज़रूर करवाऊँगा। तो जिनका प्रमाणित नहीं होगा तो क्या होगा? तो जिनका भी अगर प्रमाणित नहीं होता है, ठीक है, तो डायरेक्टली जैसा कि नोटिफिकेशन में बताया गया है कि उनको एग्ज़ाम में बैठने नहीं दिया जाएगा और उनको बाहर कर दिया जाएगा। अच्छा, कुछ लोगों की ये कन्फ्यूज़न होती है कि जो मोहर है वो लगवाना कहाँ से है और कैसे है। तो काफ़ी सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका मुझे जवाब मिला और जिनसे मैंने बात की, तो कुछ लोगों का ये मानना था कि जहाँ से उन्होंने BTC किया है वहीं से मोहर लगवाना है। तो वहाँ पर जो भी उनके प्राचार्य हैं और जो भी diet पर हैं वहाँ पर उनसे बात ही नहीं हुई, तो उनको स्पष्ट पता ही नहीं कि क्या करना है। तो ये बात ध्यान रखना है कि आपने जहाँ से BTC किया है वहाँ नहीं करवाना है। हालांकि जो गवर्नमेंट कॉलेज वाले स्टूडेंट हैं वो तो वहीं से करवाएंगे, लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर से, यानी कि जो प्राइवेट कॉलेज से BTC कर रहे हैं या फिर कर चुके हैं, तो उनके लिए ज़रूरी है कि वो diet पर जाके मोहर लगवाएंगे और अपने जो मार्कशीट है किसी भी सेमेस्टर के मार्कशीट उसको प्रमाणित करवा लेंगे। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। इसके अतिरिक्त बात करते हैं Admit Card से संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण सूचना के बारे में जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करते हैं कि जब आप एग्जामिनेशन के लिए तैयार हो जाएं, आपके पास सारी चीज़ें उपलब्ध हो जाए, तो आपको क्या करना है, यानी कि आपको एग्ज़ामिनेशन के समय जब आप परीक्षा देने जाएं तो अपने साथ क्या-क्या लेकर जाना होगा, ये आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको प्रवेश पत्र लेके जाना होगा, ठीक है, ये आप डाउनलोड कर सकते हैं, इसका प्रोसेस भी मैंने आपको पीछे बता दिया है। उसके बाद आपको दो रंगीन या फिर ब्लैक एंड वाइट फ़ोटो लेके जाना है, ये आपको ध्यान रखना है। साथ में आपको कम से कम दो काली पेन रखनी है और एक नीली बाल पॉइंट पेन रखनी है, यानी कि जेल पेन आपको वहाँ पर इस्तेमाल नहीं करना है। आप पेंसिल को भी लेके जा सकते हैं पेपर पर टिक करने के लिए, पेन से यूज़ करना थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है, तो आप दो पेन ज़रूर यूज़ करेंगे। और ओ एम आर सीट को फिल करने में आप ब्लैक पेन का ही इस्तेमाल करेंगे, इसके अतिरिक्त नीली पेन आप इस्तेमाल नहीं करेंगे, ब्लैक पेन थोड़ा ज़्यादा अच्छा रहता है।
और उसके बाद हम आगे बात करते हैं कि कम से कम आप दो फ़ोटो लेकर जाएंगे और साथ में आपको ऐसी आईडी लेकर जाना है और दो आईडी लेकर जाना है जिसमें फ़ोटो होना चाहिए। तो पहला आप आधार कार्ड रख सकते हैं और सेकंड आईडी के तौर पे आप चाहें तो ड्राइविंग लाइसेंस रख सकते हैं, पासपोर्ट रख सकते हैं, राशन कार्ड रख सकते हैं, बहुत सारी ऐसी आईडी हैं। तो दो आईडी कम से कम आप लेके जाएंगे, ये बात आपको ध्यान रख लेनी है, ये आपको गांठ बांध के रखना है। उसके बाद हम बात करते हैं मार्कशीट की फ़ोटो कापी आपको लेके जाना है और साथ में, और जैसा कि नोटिफिकेशन में बताया गया कि ओरिजिनल मार्कशीट, ठीक है, तो जिनके पास ओरिजिनल मार्कशीट है जो फाइनल कर चुके हैं, ठीक है, जो अपेयरिंग वाले हैं वो तो अपना आ, आ, इंटरनेट वाली मार्कशीट लेकर जाएंगे और साथ में वो अपने संबंधित diet से उसको प्रमाणित करवा के ही लेकर जाएंगे, उसकी फ़ोटो कापी और उसको प्रमाणित होना चाहिए। ये बात आपको ध्यान रखना है। जो भी पास आउट हो चुके हैं उनको ओरिजिनल मार्कशीट लेके जाना है। उसके बाद हम बात करते हैं मास्क, ठीक है, ये कोविड नाइन्टीन के लिए और अपनी सुरक्षा की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपको मास्क लेकर जाना है, ठीक है, तो आ, मास्क आप इस्तेमाल ज़रूर करें, ये मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ। और अगर आप मास्क इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए ज़्यादा सुरक्षा होगा। साथ में आप चाहें तो सैनिटाइज़र रख सकते हैं, हालांकि काफ़ी सारे कॉलेजेस में सैनिटाइज़र्स वगैरह की व्यवस्था कर दी जाती है, लेकिन आप अगर खुद से रख के जाएंगे जैसे तो ज़्यादा फ़ायदा होता है, कहीं आपको कोई अन्य प्रकार की दिक्कत नहीं होती। तो ये कुछ बेसिक बातें थी जो आपको परीक्षा के पहले ध्यान रखना है और अपनी जो तैयारी है उसको अच्छे से करते रहिएगा। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो के थ्रू आपको Admit Card download करना और Admit Card से रिलेटेड सारी जानकारी समझ में आ गई होगी। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thanks for the watching.